नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका ओकी प्रेजित में और आज हम जिस विशे के साथ आपके सामने आये हैं वो विशे है उद्योग आधार रेजिस्ट्रेशन और साथी साथ MSME अब मुद्धा क्या है कि काफे साथे लोग हमें कमेंट्स में लिख रहे हैं कि आप MSME के बारे में बताईए क्या उद्योग आधार रेजिस्ट्रेशन और MSME में कोई फर्क है तो हमने सोचे कि इतने सारी आपके प्वेरिस आ रही हैं तो चलिए आज इक वीडियो पे बना द रेजिस्ट्रेशन क्या है यहां आपको एक बात मैं बताना चाहूंगी कि आप कोई भी बिस्नेस खोलते हैं चाहे वो बिस्नेस चोटा हो चाहे बिस्नेस बड़ा हो बहुत जरूरी है उस बिस्नेस का रेजिस्ट्रेशन सरकार के पास हो यानि कि बहत जरूरी है कि आप उस तो उसका पता अगर सरकार को पड़ लगता है तो जाहिर तौर पर जो भी स्कीम्स होंगी आपके ब्रहबार से चुलिए में उसका पूरा ब्यौरा उसका डीटेल में आप तक वो जानकारी पहुंच जाएगी तो इसका सबसे बड़ा फाइदा यह और सरकार को फाइदा है कि क्योंकि टैक्स लेना है आपसे तो सरकार को भी यह पता चल जाएगा कि हाँ आपकी कंपनी रिजिस्टर है और आपका टैक्स बनता है कुल मिलाकर अगर आपको कोई भी कंपनी लीगली इस्टेब्लिश करनी है तो उसके लिए आपको रिजिस्ट्रेशन कराना मेंटीन और यह स्की मिनिस्ट्री ओफ माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटर्प्राइज यानि सूक्ष में लगू एवं मत्यम उद्योग मंत्राले द्वारा चलाई जा रही है देश में मौजूल सभी सूक्ष में लगू एवं मत्यम उद्योगों को MSME कहा जाता है MSME को इंग्लिश में माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटर्प्राइज कहते हैं MSME सेक्टर के कारोबार देश की आर्थिक विवस्ता और रोजगार उपलब कराने में महत्पूर्ण भूमिकाने भाते हैं सूक्ष में लगू एवं मत्यम व्यपारों की देश में महत्पूर्ण भागिदारी को देखते हुए और इस सेक्टर के कारोबारियों की सुविधा के लिए सरकार ने एक मंत्राले का गर्षन किया है जिसका नाम है Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises यानि सूक्ष में लगू एवं मत्यम उद्योग मंत्राले ये मंत्राले उद्योगों को जरूरत पढ़ने पर बिजनस लोन और अन्य तरह की सुविधा मुहया कराता है जैसे कि मुद्रा लोन यूचना इत्यादी MSME मंत्राले के एक रिपोर्ट के अनुसार देश में सूक्ष में लगू एवं मद्यम क्षेत्र में 36 मिलियन यूनिट कारे करती है इन सभी यूनिट से 80 मिलियन से अधिक लोगों को रोजगार सुलब होता है ये सेक्टर देश में 6000 से अधिक उत्पाद GDP का लगभग 8% योगदान देता है और कुल वी निर्मार उत्पादन में 45% और देश से निर्यात में 40% योगदान देता है तो चलिए अब आपको ये भी बता देते हैं कि MSME और उद्योग कार्ड इटिस्ट्रेशन में आखर अंतर क्या है अगर उद्योग अधार और MSME के अंतर या समानता की बात करें तो दोनों एक दूसरे के पूरक हैं मतलब ना तो दोनों में कोई अंतर है और ना ही दोनों अलग हैं क्योंकि MSME केंद्र सरकार का एक मंत्राले है और उद्योग अधार उस मंत्राले की योजना द्यूचंट में वध्यं मन्त्राले द्वारा चलाई जा रहा ही सरकार के विभिन योजनाओं का लाब कर सकते हैं दोस्तो आप हमीं कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको हमारा इस वीडिओ कैसा लगा आप को वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजेगा कमेंट में जरूर लिखेगा कि आप किस तरह के वीडियो पसंद तरेंगे और आगे आप किस तरह का वीडियो चाहिए इसके अलावा अगर आपको कोई भी बिजनस से रिलेटिड को यह रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ले सकते हैं, बैल आईकॉन का बटन जरूर नभाएएगा Okay Credit, बिजनेस ओके है